हेलो फ्रेंड्स मैं वाई पी संग और मैं आज आपके लिए टॉपिक लेका हूं वह हीट टीट्मेंट फर्नेस तो आज हम इस टॉपिक में बात करेंगे कि कौन-कौन से वाई फर्नेस होती है उस फर्नेस को हम आज डिस्क्राइब करेंगे तो आज के वीडियो में आपके ल हमारी एक कंटिनियूस फर्नेस होती है जिसके द्वारा हम हीट ट्रीट्मेंट प्रॉसेश एपलाई करते हैं इस फर्नेस में एट्मस्टियर कंट्रोल के साथ डारेक्ट हम हाड्लिंग, टैंपरिंग, कार्बो नाइट राइडिंग और केस हाड्रिंग के लिए यूज करत लेते हैं इसमें जो हमारी हर्थ होती है पहले हम इसका फिगर ड्रॉ कर लेते हैं इसको इसका प्रॉसेश इसको समझ सकते हैं कर लेते हैं झाल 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 यह हमारे आप इलेक्टिक हीटर्स लगे होते हैं यह हमारा फर्निस चंपर होता है और यहां पर हमारा फर्निस चंपर लगाओगा यह हमारे इलेक्टिक होते हैं यहां हम कह सकते हैं 108 होते हैं और यह जो हमारी हर्थ है यह हर्थ कहलाती है हर्थ जो इसमें हमारा यह टैंक है कुंचिंग टैंक जिसमें ओइल या वाटर यूज करते हैं या फिर कुंचिंग मीडिया यह हमारी कन्वेर बेल्ट होती है इससे हम मेट्रेल को यहां से कैरी आउट करते हैं अग्ष टैस अग्ष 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 इस और अग्ष तो यह हमारा फिगर है सिस्टमेटिक हमने एक फिगर बनाया सिगरत फिरनेस का इसमें प्रोसेश कैसे स्टार्ट होता हमारा जो यह हमारा स्टमेस है इसमें हॉपर से हम क्या करते हैं स्टील को दो तो चलिबत करते अब चु पीज स क्यों होता है जो मोह एबल ह हड्ड है मोई वलहर्डब कारता है और यहां पर जोर से डियंग में इध करते हैं उसकी बीजान ही ही इस में मेल्ट करता है यह क्था यह में तो इसका temperature होगा वो हमारा critical temperature पर जब हमारा material पहुच जाता है फिर उसके बाद हम इसे quinching के लिए बेशते हैं अगर हमारा material है वो critical temperature से अधिक नहीं है तो हम इस quinching process को start नहीं कर सकते हैं कि जो हमारा material है उसको हम जो हमारी furnace chamber है उसमें उसको critical temperature से ऊपर तक heat up करते हैं heat up करने के बाद यह हमारा लगा होता है यहाँ पर discharge डाउन हिल डिस्चार्ज डाउन हिल जो हम इसको क्या करते हैं जो हमारा quinching tank है उसमें quinching के लिए पास कर देते हैं यहां हमारा oil या बाटर या quinching media रहती है जिसकी बज़ा से क्या होता हमारी एक दम से quinching होती है quickly हम इसको chill करते है quickly chill करते है quickly quickly chill करने के बज़ा से क्या होता हमारा जो austen night light austentize हो जाता है austentize हो जाने के बाद हम जो हमारा material है उसको इस compare bed की साहता से इसको carry out करते हैं जहां इसको wash करके dry करने के बाद हम इसका use करते हैं जहां इस इस process वारा हम इसकी जो properties होती है characteristics होती है उसको change कर देते हैं जाने कि इसमें hardness increase कर देते हैं तो यह थी हमारी sacred furnace continuous process heat treatment के लिए और इसका usage इस जो है जाल कर हम bolts, springs, clips, molds और die बनाने के लिए use करते हैं आए